हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एग्ज़ाम अकेडमी के इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म पर, जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से आए हुए प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड जो रिक्रूटमेंट रहते हैं उनका इन्फॉर्मेशन हम VIDEO के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम इसी टॉपिक के ऊपर एक बार फिर से डिस्कस करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड एक रिक्रूटमेंट के ऊपर जो कि परमानेंट पोस्ट पर निकल कर आया हुआ है। टोटल सत्रह डिपार्टमेंट हैं जिस पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर हर एक कैटेगरी से रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं, चाहे आप जनरल से हो, ओबीसी से हो, एससी, एसटी या फिर किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो, आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। यूनिवर्सिटी का नाम है क्लस्टर यूनिवर्सिटी, जो कि श्रीनगर में इस्टेब्लिश्ड है और यहाँ इन्होंने इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी मेंशन की हुई है, W W W dot cluster dot C U Srinagar dot A D U dot in पर visit करके आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट के लिए तकरीबन सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये से आपकी एंट्री सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। यहाँ पर एकेडमिक पे लेवल टेन की सैलरी रखी गई है। डिपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं जो कि बायोकेमिस्ट्री डिपार्टमेंट से फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ टोटल एक सीट रखी गई है इस पोस्ट पर। उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी से रिक्रूटमेंट मांगा गया है, एक पोस्ट पर यहाँ पर भी रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री से यहाँ पर एक सीट पर एप्लीकेशन मांगा गया है। डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स से यहाँ पर एक पोस्ट पर एप्लीकेशन मांगा गया है। डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन से अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो दो सीटों पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट से, टोटल एक सीट पर एप्लीकेशन मांगे गए हैं। डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, टोटल एक सीट यहाँ पर भी रखे गए हैं। डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर भी एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। डिपार्टमेंट ऑफ इन्वायरमेंटल साइंस से एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। डिपार्टमेंट ऑफ जियोग्राफी से एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री से यहाँ पर एक पोस्ट पर एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, यहाँ पर भी टोटल एक सीट पर एप्लीकेशन मांगे गए हैं। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन से यहाँ पर दो सीटों पर एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं। मैनेजमेंट स्टडीज़ से यहाँ पर दो सीटों पर एप्लीकेशन मांगा गया है। फिजिक्स के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। इसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस से अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पर भी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एक पोस्ट है। डिपार्टमेंट ऑफ जियोलॉजी से भी यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। कुल टोटल यहाँ पर सत्रह डिपार्टमेंट है और टोटल आप सीट की बात करें तो बीस सीटों पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट सीटों पर ये रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। यहाँ पर कुछ ऐसी ऐसी कैटेगरीज मेंशन है जिसमें फॉर्म अप्लाई करने के से संबंधित चीज़ें मेंशन की गई हैं। इसके बाद जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो जो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर आपको पे करना होगा उसमें जनरल कैंडिडेट के लिए दो हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखे गए हैं। साथ ही साथ जो लोग एससी या फिर एसटी कैटेगरी से हैं वो यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने के लिए यहाँ आप देख सकते हैं इसका जो प्रिंट आउट रहेगा उसको आप प्रिंट आउट कर लें, सेल्फ अटेस्टेड कर लें और जो डॉक्यूमेंट्स हैं सारी चीज़ें आप यहाँ पर इसके साथ अटैच कर लें। और पेमेंट एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो आप लोगों को यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर करना है, जिसके लिए आपको W W W dot C U Srinagar dot A D U dot in पर visit करके आप लोगों को पे करना है और उसका भी एक प्रिंट आउट आप लोगों को निकाल लेना है। उसके बाद आप इसे इनके एड्रेस पर बाई पोस्ट आप लोगों को सेंड करना है या, या फिर रजिस्ट्री आप लोगों को करनी होगी। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर 7 दिसंबर 2024 से पहले आप लोगों को ये यूनिवर्सिटी को सबमिट कर देना है अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने के बाद। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं जिनके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, यानी कि मास्टर्स 55% मार्क्स के साथ जो पास आउट हैं और उसके साथ आप लोगों के पास यूजीसी या सीएसआईआर से आपने नेट क्वालिफाई किया हुआ हो, आपने स्लैट या सेट क्वालिफाई किया हुआ हो, या फिर आप लोगों के पास पीएचडी की डिग्री हो तो आप एलिजिबल माने जाएंगे। मास्टर्स यहाँ पर ज़रूरी है सभी कैंडिडेट के लिए, लेकिन इसके साथ इन तीनों में से कोई एक क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है तो ही आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर इस यहाँ पर इस पोस्ट के लिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मास्टर्स करने वाले कैंडिडेट को यहाँ पर एलिजिबल नहीं रखा गया है। यहाँ पर मास्टर्स के साथ आपके पास एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं वो होने ज़रूरी हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो लोग यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों का जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होने के लिए यहाँ आप देख सकते हैं इसका जो पोर्टल है 1 नवंबर 2024 को ऑन कर दिया जाएगा। लास्ट डेट रहेगा 30 नवंबर 2024 और लास्ट डेट के बाद जो सबमिशन ऑफ प्रिंट आउट जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आप लोगों को 7 अक्टूबर 7 दिसंबर 2024 तक इसे सबमिट कर लेना है ऑफिशियल वेबसाइट पर और डिपार्टमेंट में स्पीड पोस्ट के माध्यम से। तो इस वीडियो में पोस्ट से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन थे इसी के आधार पर आपको फॉर्म अप्लाई करने होंगे। यहाँ पर फॉर्म को फिलअप करते वक्त आपका जो हाई स्कूल का सर्टिफिकेट है, आपका जो मार्कशीट है, डिग्रीज जो हैं ग्रेजुएशन लेवल तक के, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक के, NET, J R F, SLET, SLET या सी एस I R का जो सर्टिफिकेट है, एम फिल या पी एच डी की जो डिग्री है उसका जो सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आप लोगों के पास है तो उसकी ज़रूरत फॉर्म को फिलअप करते वक्त पड़ने वाली है। उसके बाद आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट मांगा गया है यहाँ पर और एनी जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं सारी चीज़ें सेल्फ अटेस्टेड करके आपको एक हार्ड कॉपी बना लेनी है और उस हार्ड कॉपी को ही आप लोगों को फॉर्म के साथ सबमिट करना होगा यूनिवर्सिटी में, जो सात दिसंबर का डेट यहाँ पर दिया गया है। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुँचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.